Hello everyone, welcome to my channel Udaan Sapno ki. आज हम करेंगे Class 9th की विज्ञान की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 82, जो कि आपकी डेट 5 फरवरी की है। क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं? पुनरावृत्ति यानी कि रिवीजन चल रही है। रासायनिक संगठन के आधार पर पदार्थों को तत्व और यौगिकों में वर्गीकृत कर सकते हैं, यानी कि जो उनकी रासायनिक अभिक्रिया संगठन होते हैं उसके बेसिस पे हम उसको तत्व और यौगिक में बता सकते हैं। तत्व क्या होते हैं? तत्व पदार्थ का वह मूल रूप है जिसे रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। तत्वों को साधारणतः धातु, अधातु, उपधातु में वर्गीकृत किया जा सकता है। अब आप देखिए ये पदार्थ है, पदार्थ दो तरह का हो गया, मतलब क्लासीफाई कर सकते हैं तत्व और यौगिक में। और जो तत्व हैं वो भी तीन तरीके हो गए, धातु, अधातु और उपधातु। अब जो आपका तत्व है वो क्या होता है, उसको हम सरल उस पदार्थ में विभाजित नहीं कर सकते हैं रासायनिक अभिक्रिया से। यौगिक क्या होता है? यौगिक का मतलब दो तीन चीज़ों का मिलना। यौगिक वह पदार्थ है जो दो या दो से अधिक तत्वों के नियत अनुपात में रासायनिक तौर पर संयोजन से बनता है, जैसे जल, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, शर्करा, नमक इत्यादि। तो यौगिक में क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा तत्व मिलते हैं, लेकिन उनका जो प्रोपोर्शन होता है, अनुपात होता है, वो फिक्स होता है। ठीक है, जैसे एच टू है तो ये हाइड्रोजन दो है और ऑक्सीजन एक है और इसका अनुपात वन इस टू एट होता है। तत्व का अनुपात वन इस टू टू होता है। ठीक है, चलिए धातु के बारे में पढ़ लेते हैं। ये उनकी प्रॉपर्टीज़ दे रखी हैं, यानी कि गुण दे रखे हैं। धातु प्राय दिए हुए निम्न गुणधर्मों में से सभी को या कुछ को प्रदर्शित करती हैं। सबसे पहले धातु चमकीली होती हैं, हाँ। ताप और विद्युत की सुचालक होती है, सही है। ये तन्य होती है, तन्य का मतलब तार के रूप में खींचा जा सकता है। आघातवर्ती है, मतलब इनको पीटकर महीन चादरों में ढाला जा सकता है। पारा धातु होते हुए भी कमरे के तापमान पर द्रव है। सोना, चांदी, तांबा, लोहा, सोडियम, पोटेशियम इत्यादि धातु के उदाहरण हैं। देखिए पारा होते हुए, पारा जो धातु है वो एक ऐसी धातु है जो सॉलिड नहीं मिलती, ठोस नहीं मिलती है, जो आपको किस में मिलती है, द्रव में मिलती है। ठीक है, ये एक्सेप्शनल केस हो गया। अधातु के गुण देख लेते हैं। ये विभिन्न रंगों की होती हैं, ये तापमान और विद्युत की कुचालक होती है। यहाँ ये सुचालक है और ये कुचालक है। ये चमकीली, प्रतिध्वनिपूर्ण और आघात धरते आघातवर्धीय नहीं होती है, ये होती है। Hydrogen, oxygen, iodine, carbon, bromine, chlorine इत्यादि, ये सब क्या हो गए, इसके एग्जाम्पल हो गए। अब उपधातु क्या है? उपधातु कुछ तत्व धातु और अधातु के बीच के गुणों को दर्शाते हैं, जिन्हें उपधातु इंग्लिश में मेटेलॉइड्स कहते हैं, जैसे बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम इत्यादि। तो धातु और अधातु का मिक्सचर एक तरीके से वो उपधातु हो गया। ठीक है, चलिए यौगिक और मिश्रण में डिफरेंस भी दे रखा है।
यौगिक क्या होता है, तत्व क्रिया करके नए यौगिक का निर्माण करते हैं, नया बनाते हैं। और मिश्रण में क्या होता है, तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं, किंतु किसी नए यौगिक का निर्माण नहीं करते। इसमें कुछ नया नहीं बनता है, इसमें नया बनता है। नए पदार्थ का संगठन सदैव स्थायी होता है। मिश्रण का संगठन परिवर्तनीय होता है, चेंज होता रहता है। नए पदार्थ के गुणधर्म पूरी तरह से भिन्न होते हैं। यौगिक में क्या होता है, देखिए जब वाटर है तो ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बना है, तो ये तो हवा है, है ना, ये भी ऑक्सीजन है, मतलब एयर है एक तरीके से। तो आपका क्या हो जाएगा, ये आपका वाटर बन गया, तो ये तो आपका लिक्विड बन गया, तो इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो गई। जो नई चीज़ बनेगी वो उसके गुणधर्म चेंज हो जाएंगे। और इसमें क्या होगा, मिश्रण उसमें उपस्थित घटकों के गुणधर्मों को दर्शाएगा, इसमें सेम वही रहेगा। घटकों को केवल रासायनिक या वैद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा ही पृथक किया जा सकता है। तो इसमें कैसे अलग कर सकते हैं हम, रासायनिक क्रिया के द्वारा कर सकते हैं। और मिश्रण को हम भौतिक विधियों से भी अलग कर सकते हैं बहुत ही आराम से। चलिए अब क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित को तत्वों, यौगिकों और मिश्रण में वर्गीकृत कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम तत्व देख लेते हैं। तत्व कौन कौन से हैं आपका। मैं पहले तत्व तत्व को सर्कल कर रही हूँ तो आपको आपको पता रहे। देखिए आपका जो सोडियम है वो आपका तत्व है, उसके बाद आपका चांदी जो है वो आपका तत्व है, इसके बाद में टिन जो है ये भी आपका तत्व है, सिलिकॉन जो है वो भी आपका तत्व है, और कैल्शियम भी आपका तत्व है। ठीक है, ये तत्व हो गए। इसके बाद मैं ले लेती हूँ यौगिक। तो यौगिक आपके कौन कौन से हैं, चीनी, चीनी का घोल, ये यौगिक के लिए, ठीक है, चीनी का घोल हो गया। इसके बाद में आपका जो यौगिक है वो कैल्शियम कार्बोनेट, ये ठीक है सेम ही है, ये कैल्शियम कार्बोनेट हो गया यौगिक। और फिर है आपका साबुन और साबुन और मीथेन, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड, ये आपके क्या हैं, सब यौगिक हैं। क्लियर है। चलिए इसके बाद है आपका, ये मैं इसको बता देती हूँ, कलर कर देती हूँ। ठीक है, अब हम तीसरा कलर ले लेते हैं, ब्लैक ले लें, नहीं ऑरेंज ले लेते हैं। चलिए मिश्रण के लिए, ठीक है, तो मिश्रण जो अब बच गए वो मिश्रण ही है ऑब्वियसली, फिर भी मैं कलर कर देती हूँ। मिट्टी, ठीक है, मिट्टी आपकी मिश्रण हो गई। इसके बाद हवा, हवा का है, हवा आपके मिश्रण है, और रक्त आपका मिश्रण है। ठीक है, क्लियर है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड देखें अब हम, निम्नलिखित यौगिकों में मजबूत तत्वों के नाम, मौजूद तत्वों के नाम लिखिए। ठीक है, जो आपका बुझा हुआ चूना होता है इसको हम सी ए ओ लिखते हैं। तो आपको पता है ये कैल्शियम हो गया, आप लिख देंगे इसमें तत्व खुद से लिख देंगे, मैं बता देती हूँ, कैल्शियम और oxygen. Hydrogen sulphide, sulph hydrogen sulphide H two S, तो इसमें कौन कौन से तत्व हो गए, हाइड्रोजन हो गया और सल्फर हो गया। बेकिंग सोडा, तो बेकिंग सोडा को हम लिखते हैं N A H C O three.
तो इसमें कौन कौन से तत्व हो गए? सोडियम हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कार्बन हो गया, ऑक्सीजन हो गया। पोटेशियम सल्फेट, इसको हम लिखते हैं के टू एस ओ फोर। तो इसमें कौन कौन से तत्व हो गए? पोटेशियम हो गया, सल्फर हो गया और आपका ऑक्सीजन हो गया। थर्ड क्वेश्चन है, समझाइए कि पानी एक यौगिक है और मिश्रण क्यों नहीं है। देखिए पानी एक यौगिक है क्योंकि इसमें जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो होता है उसका अनुपात फिक्स होता है और इसे रासायनिक अभिक्रिया और इसे भौतिक अभिक्रिया द्वारा अलग नहीं कर सकते हैं। तो मैं इसका आंसर अभी आपको दिखा दूंगी, मैंने समझा दिया है। चलिए पहले फोर्थ देख लेते हैं। लोह चूर्ण और सल्फर के मिश्रण को गर्म करने पर बनने वाले यौगिक का नाम बताइए। ठीक है, तो लोह लोह चूर्ण यानी कि आयरन हो गया आपका F E plus sulphur S हो गया, तो इससे आपका क्या बन गया? आयरन सल्फाइड बन गया। ठीक है, आयरन सल्फाइड बन गया। फिर कह रहे हैं यदि इस मिश्रण इसको हम तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ मिलाते हैं तो एफ ई को हम एच सी एल के साथ मिलाते हैं तो क्या बनेगा, कौन सी गैस निकलेगी? तो एच सी एल के जब हम साथ मिलाते हैं तो हमारा बनता है F E C L two, chlorine two है तो हम यहाँ पे टू लगा देंगे बैलेंस करने के लिए, और एक गैस निकलती है एच टू एस यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड गैस निकलती है। तो गैस का नाम आप लिख लेंगे हाइड्रोजन सल्फाइड, और यहाँ पे हमारा बना है आयरन सल्फाइड। चलिए अब थर्ड का भी आंसर मैं आपको दिखा देती हूँ, समझा तो दिया ही है मैंने। देखिए जल एक यौगिक है क्योंकि उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक निश्चित अनुपात में है तथा उसके बीच रासायनिक संयोग हुआ है। और आप इसे ये, आप इसमें ये ये भी लिख सकते हैं कि इसे भौतिक प्रक्रिया द्वारा अलग नहीं किया जा सकता। ठीक है, आप इस लाइन को भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.